पंजाब दे विच देर रात तो रुक रुक के हो रही बारिश ने जिते लोका नुग गर्मी तो राहत देती है ओत्से हुन लोका ने वी सुख दा सा लिया तास्तिये की लगातार हुमस अते गर्मी दे कारण लोकां दा जीना मुश्किल होया प्यासी क्योंकि लगातार बदल भी बांड़े सी पर बर्शाथ नई सी गुरी जिस कारण काफी ज़्यादा गर्मी वाद गई सी हलाकि ताब मांग जो है कोई ज़्यादा नई सी पर हूमस ज़्यादा हों दे कारण लगातार लोकानु काफी पसीना आ रहे है सी ते हुण इस तो राहत मिल दी नजर आ रही है तासी एक चन्डीघड पंजाब अते खरियाना दे विच बारीश हो रही है पंजाब दे कई खेतराँ दे विच मीपै चुका है अते कई थामा दे ते हुण भी लगातार बरसाथ हो रही है जेकर गालकिती जावे राजपुरा दी ता राजपुरा दे विच भी बीती रातों हलकी बरसाथ हो रही है जो की हले तक भी जा रही है ते इस दे नाल ही जेकर गाल किती जावे चंडी गार्दी ता चंडी गार्दे विच भी पारी बरसाथ हो यह दास्तिये की स्विरे समने अईया ने जिज़विच साफ देखा जा सकता है कि हलकी हलकी बरसात हो रही है उत्ती लोकाने सुकदा साल यह ते दुझे पासे पंजाब देविच चोने दी लवाई चाल रही है इसे नाली हर्याना देविच भी किसाना नो इस बारिष दा बड़ा फायदा होया क्योंक एक जुलाई तो लेके पंच जुलाई तक पारी मीदी चेतावनी जो है पंजाब हुर्याना आते चंडिगर दे कई हिस्यां दे विच दिती हुई है ते इस दे नाल ही ए बारिश जो है किते ना किते हुन लोका लेई राहत लेके आई है पंजाब दे विच देर रात तो रुक रुक के हो रही बारिश ने जिते लोका नू गर्मी तो राहत दिती है उते हुन लोका ने वी सुख दा साल लेए तास्तिये कि लगातार हुमस अते गर्मी दे कारण लोका दा जीना मुश्किल होया प्यासी क्योंकि लगातार बदल भी बांडरे सी पर बर्शात नई सी गुरी जिस कारण काफी ज़्यादा गर्मी वाद गई सी हलाकि ताब मांग जो है कोई ज़्यादा नई सी पर हुमस ज़्यादा हुन दे कारण लगातार लोका नो काफी पसीना आ रहा सी ते हुन इस तो राहत मिल दी नजर आ रही है दास्ये के चणडी गर्ण पंजाप अते ह्रियाना दे विच बारिश हो रही है पंजाब दे कई खेतरां दे विच मी पैच उका है अते कई थामा दे ते लूह भी लगातार बरसात हो रही है जेकर गालकिती जाव ते यूमस खतम होई है उत्थे ही मोसम भी ठंडा अते सुहाना हो गया है ततास्तिये के तस्वीरां समने आईयाने जिज़विच साफ देखा जा सकता है कि हलकी हलकी बर्सात हो रही है उत्थे ही लोका ने सुकदा साल लेया है ते दुझे पासे पंजाब दे विच चोने दी लवाई चल रही है इज्ञाली हर्याना दे विच किसाना नू इस बारिष दा बड़ा फाइदा होया क्यूकि लगातार मोटना तो पानी कडे जा रहे सी लोकाल ही राहत लेके आई है